Hi friends, welcome to my channel Nilucreations. आज हम जानेंगे कि हमें सिलाई सीखने के लिए किस किस सामान की ज़रूरत पड़ती है और मशीन कैसे चलाना सीखते हैं। तो सबसे पहले हमें टैप की ज़रूरत पड़ती है। टैप टैप में एक साइड जो बहुत पास पास दूरी पर होते हैं वे जो होते हैं सेंटीमीटर होते हैं और एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है। उसी तरीके से दूसरी तरफ ये जो होते हैं ये इंच होते हैं, जैसे एक इंच, दो इंच। तो एक टैप में आपको साठ इंच का नाप लिखा हुआ होता है। और इसके बाद हमें दूसरे सामान की जो ज़रूरत होती है वो ये कैंची होती है। तो अब हम देखते हैं कि कई लोग मशीन चलाते हैं तो सबसे पहले इस तरीके से कपड़ा लेते हैं और अपने सिलाई चालू कर देते हैं। तो सिलाई चालू करते हैं तो ये सिलाई सही नहीं होती, क्योंकि जिनको मशीन नहीं आती वो एकदम से ऐसे सिलाई नहीं कर सकता। तो सबसे पहले आप एक काम कीजिए, धागा निकाल दीजिए मशीन में से और फिर उसके बाद आप नीचे से बाबिन में से भी धागा निकाल दीजिए और फिर आप मशीन को चलाइए। तो आप अगर मशीन सही चला रहे हैं तो देखिए आपका कपड़ा बिल्कुल सीधा जा रहा है, और यदि आपकी मशीन गलत चलेगी तो आपका जो कपड़ा है वो अपने आप आपका, अभी देखते जाइए बिल्कुल सीधा जा रहा है, लेकिन जैसे ही आपके मशीन पे कपड़े को फिर से रख के देखेंगे और यदि आपका जैसे ही उल्टा पैर चलेगा तो आपकी मशीन का जो कपड़ा है वो आपके पास आते रहेगा लौट कर, क्योंकि वो आगे नहीं बढ़ेगा। ये देखिए कपड़ा बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ रहा है। और यदि आप कपड़े को सीधा उल्टा चलाते रहेंगे तो ये आपके पास लौट कर आते रहेगा, और आप सीधी मशीन चलाते हैं तो सीधी मशीन में ये कपड़ा आपके सही से आगे जाएगा और उस पर आगे जाकर सिलाई होते रहेगी। तो अब देखिए आप नीचे पैरदान चलाते हैं, इसके लिए आप अपने पैरों को पैरदान पे सबसे पहले सामने सीधे ले जाइए, फिर पीछे ले जाइए, सीधे ले जाइए, फिर पीछे ले जाइए। इस तरीके से आप आगे पैर ले जाते जाइए और फिर पीछे ले जाते जाइए तो आपकी मशीन जो है सीधी चलती जाएगी। तो ये सीधे चलते जा रही है, आप देखिए पैर आपके आगे जा रहे हैं, फिर पीछे जा रहे हैं, आगे फिर पीछे। तो इस तरीके से चलाने से आपकी जो मशीन है वो बिल्कुल सीधी। में धागा कैसे डालते हैं, सबसे पहले इधर डाला, फिर उसके बाद चक्री से राउंड लिया, फिर उसके बाद इसमें डालकर नीचे ले आएंगे, फिर इस छेद में से डालने के बाद सुई में धागा डाल देंगे। तो सुई में डालने के बाद अब हम नीचे बाबिन लगा देंगे और अब हम मशीन चलाएंगे। तो ये देखिए आप धागा डालने के बाद फिर इस तरीके से अपनी मशीन को चलाइएगा।
तो इस तरीके से आप कपड़े पर बार बार सिलाई कीजिए और अगर आ, हो सके तो आप इसके लिए बेडशीट या रज़ाई की जो खोल होती हैं उनको लेकर और उन पर सिलाई कीजिए, क्योंकि उनकी सिलाई जो होती है वो बहुत लंबी होती है। तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि एक तो आप सिलाई करना सीख जाएंगे, मशीन आपसे चलने लगेगी, और दूसरा उस पर आपकी जो बेडशीट है और जो रज़ाई की खोल हैं उन पर डबल सिलाई हो जाएगी। तो बार बार आप इन पर सिलाई कीजिए। जब आपकी सिलाई इतनी ज़्यादा हो जाएगी तो आपको मशीन चलाना बहुत ही सरल लगेगा। और अगर आपको ये तरीका पसंद आया हो तो हमारी चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर कीजिएगा, जिससे हम इस तरीके के video ला सकें। और video को देखने के लिए आप सबका धन्यवाद। राधे राधे।